अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका babloo lahori और ये है realme Narzo 50। आज इसका एक सिंपल और क्लियर review आपको देने वाला हूँ। Video हेल्पफुल लगे तो हमेशा की तरह लाइक और शेयर भी कर देना, और अगर चैनल पर नए आए हो, फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना, फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। अब इस फोन की जो प्राइस है वो चालीस हज़ार रुपये है। ऑफिशियल रियलमी ने इसको लॉन्च किया कुछ ही टाइम पहले, उससे पहले छः आठ मंथ पहले ये बिक रहा था, डब्बा पैक बिक रहा था, बट वो अनऑफिशियल सोर्स से कोई डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उन्होंने इंपोर्ट किया था, जिसको रियलमी ओन नहीं करता था कि इसकी वारंटी भी नहीं मिलेगी, इसके क्लेम्स भी नहीं मिलेंगे। अब ये जो फ़ोन है because official launch हो गया है, एक ही वेरिएंट में आता है चार जी बी चौंसठ जी बी में, तो ऑब्वियसली वारंटी भी मिलेगी, पार्ट्स भी मिलेंगे, क्लेम भी मिलेंगे जो एक ऑफिशियल फ़ोन के साथ होते हैं। बट रियलमी ने ना खिचड़ी पकाई हुई है मार्केट में, मतलब आप इस फ़ोन को अगर video देखने के बाद मूड बना के जाओगे मार्केट में लेने, शॉप वाला क्या करेगा, वो narzo 50 के बजाय narzo 50 है जो प्राइम है ना, मिलते जुलते नाम वाला, जिसके फीचर अच्छे नहीं है प्राइस के हिसाब से, वो चिपकाने की कोशिश करेगा। या रियलमी का सी थर्टी थ्री है या सी थर्टी फाइव है, वो भी चार एक सौ अट्ठाईस वाले पचास के आसपास उनकी भी प्राइसिंग है, या तो वो चिपकाने की कोशिश करेगा। तो बड़ी ना अजीब सी ये ब्लैक मार्केट वाली सिचुएशन इस टाइम पे चल रही है। अगर कोई डिवाइस अब किस्मत से अच्छी लॉन्च कर भी दी है ब्रांड ने तो वो मिल नहीं रही किसी को भी। और फ़ोन को परचेज करने के बाद कुछ ये वाले बॉक्स कंटेंट आपको मिलेंगे, मतलब आपको केस भी मिल जाएगा बॉक्स में, चार्जर भी है, डेटा केबल भी है, कुछ भी आपको अलग से परचेज नहीं करना पड़ेगा। देखो डिज़ाइन, बिल्ड और लुक वाइज ये फ़ोन मुझे काफ़ी बेटर लगा है। ऑल्दो इसकी जो कंस्ट्रक्शन है बिल्ड की वो पॉलीकार्बोनेट है, प्लास्टिक है बैक साइड के ऊपर, लेकिन जो कार्बन फाइबर टाइप का टेक्सचर है, बैक पे एक स्मूथ फिनिश है, और रियलमी के फ़ोन्स की जो फिनिशिंग है वैसे ही काफ़ी फाइन क्वालिटी की रहती है। तो यस, इन एंड फील इस फ़ोन की काफ़ी बेटर लगी है मुझे। वेट भी ज़्यादा नहीं है, मतलब नंबर तो है 198 ग्राम है, बट सरप्राइजिंगली फ़ोन को होल्ड करके ना वेट फील भी नहीं होता, और यस इन एंड फील इस फ़ोन की काफ़ी बेटर लगेगी आपको। डिस्प्ले एक्सपीरियंस इस फ़ोन का मैं बेटर रेट करूंगा। इनफैक्ट बॉक्स पैक फ़ोन की कैटेगरी में ये फ़ोन आपको बेस्ट डिस्प्ले विद 120 हर्ट्ज़ का हाई रिफ्रेश रेट दे रहा है, जो इसका एक हाईलाइटिंग पॉइंट बन जाता है। 120 हर्ट्ज़ पे यूज़ करते हुए स्मूथनेस तो काफ़ी हद तक ठीक है, बट मुझे एनिमेशंस में, स्वाइपिंग जेस्चर्स में ना जिटर्स नोटिस हुए हैं, थोड़ा बहुत यूआई के अंदर मुझे लैग भी नोटिस हुआ है, तो ये चीज़ें थोड़ी रियलमी को फिक्स करनी पड़ेंगी। बाकी वीडियोस वॉच करने के लिए एक अच्छी स्क्रीन है, ऑल्दो एच डी आर का सपोर्ट नहीं है, लेकिन all over full H D plus के रेजोल्यूशंस हैं, वाइड वाइन एल वन की सपोर्ट भी है, नेटफ्लिक्स या कोई भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो तो अच्छी क्वालिटी में लाइक आपको video का जो विजुअल एक्सपीरियंस है वो मिलेगा। आउटडोर में अगर हार्श लाइटिंग में हो तो थोड़ा बहुत इसकी ब्राइटनेस सफ़र करती है, बट इशू वाली बात कोई नहीं है, शेडो एरिया में ठीक हो जाता काम जाके। और आउटडोर से अगर आप इंडोर में आ रहे हो ना, मतलब लो लाइटिंग में आ रहे हो, तो इसकी जो ऑटो ब्राइटनेस की कैलिब्रेशन है वो थोड़ी मुझे एग्रेसिव लगी है, ब्राइटनेस एकदम ज़ीरो हो जाती है, तो आपको ऊपर से स्वाइप करके ब्राइटनेस को अपनी मतलब रिक्वायरमेंट के हिसाब से एडजस्ट करना पड़ता, नहीं तो डिस्प्ले नज़र नहीं आता। तो ये भी कुछ चीज़ें रियलमी को देखनी पड़ेंगी, ऑप्टिमाइज़ करनी पड़ेंगी। उसके अलावा मेरा कोई भी ऐसा इशू नहीं है जो डिस्प्ले के साथ मैं हाईलाइट करूँगा। पंच होल है, दिखने में अच्छी लगती है, बेजल्स ठीक है, चिन डेढ़ को मरले की है, मतलब एवरेज साइज़ की है, और हैप्टिक का जो एक्सपीरियंस है, इन्होंने लाइट से हैप्टिक इंप्लीमेंट किए हुए हैं। मैसेज टाइप करते हुए एक्सपीरियंस ठीक रहता है और सिंगल स्पीकर है इस फ़ोन के अंदर। तो सिंगल स्पीकर है, साउंड की जो क्वालिटी और लाउडनेस है ना, वो सिंगल स्पीकर के हिसाब से मैं बेटर ही रेट करूंगा। परफॉर्मेंस को लेकर जो एक्सपीरियंस है ना, ओवरऑल तो बेटर ही रहा है, बट कुछ चीज़ें हैं जो मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ। MediaTek Helio G ninety six इस फ़ोन के अंदर चिपसेट है, बॉक्स पैक फ़ोन की कैटेगरी के हिसाब से 40,000 की रेंज में ठीक है, हार्डवेयर अच्छा है, बट इसको नॉर्मल से हैवी टास्क भी सही करवा देता है। थोड़ा थोड़ा ना गर्म हो जाता है आजकल, क्योंकि गर्मियाँ चल रही हैं तो गर्म होता है फ़ोन तो ओवर हीट नहीं करता, बट इतना गर्म हो जाता है कि यूआई में थोड़ा थोड़ा आपको लैग फील होने लगेगा, एनिमेशन जेस्चर्स में जिटर्स जो हैं वो थोड़े और बढ़ जाते हैं। तो ये चीज़ें अपडेट के ज़रिए रियलमी फिक्स कर सकता है। और उसके अलावा चार जी बी चौंसठ जी बी रैम और स्टोरेज का कम्बिनेशन है, चौंसठ जी बी स्टोरेज भी थोड़ा कंप्रोमाइज़ है क्योंकि जल्दी फिल हो जाती है अगर आप यूज़ करते हो, ऐप्स भी बड़ी हैं, कैमरा यूज़ करते हो तो ये चीज़ें हैं। मेमोरी कार्ड यूज़ करोगे वो इंटरनल स्टोरेज का अल्टरनेटिव तो नहीं हो सकता ना, तो ये चीज़ें हैं। जो रैम मैनेजमेंट है वो भी मुझे इसकी कोई एवरेज टाइप की लगी है, एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। ऐप्स तो काफ़ी ओपन कर लेता बट हैंडल नहीं करता, उनको किल कर देता है जल्दी। बाकी जहाँ तक गेमिंग का रह गया, 40 एफ पी एस का गेमिंग एक्सपीरियंस अच्छा निकाल देता है ये। जायरो भी हार्डवेयर वाला, जायरो के जो मूवमेंट्स हैं वो ठीक रह जाती हैं। एफ पी एस भी फोर्टी, थर्टी फाइव से फोर्टी के दरमियान फ्लक्चुएशन होती है। इसका जो गेमिंग मोड है उसको आप मतलब साइड से ऑन करोगे, उसमें आपको डिफरेंट फीचर, वॉइस चेंजर मिल जाता है, आप एफ पी एस काउंटर रन कर सकते हो इसका। तो ये चीज़ें हैं। बाकी ओवरऑल ठीक है, गेमिंग कैजुअल सी करवा देगा। परफॉर्मेंस डे टू डे में ठीक है, जो कंप्रोमाइजेज हैं वो हीट होने के बाद परफॉर्मेंस पे आते हैं, तो ये चीज़ें थोड़ी आपको देखनी पड़ेंगी। और परफॉर्मेंस के साथ जिस चीज़ का कम्बिनेशन है ना वो है बैटरी। अब देखो परफॉर्मेंस निकलेगी, बैटरी अच्छी मिलेगी तो मज़ा आएगा। इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और मैंने दोनों टाइप का यूज़ करके देखा, मैंने हैवी यूज़ भी किया जिसमें हॉटस्पॉट भी चल रही थी, मैंने कैमरा भी काफ़ी यूज़ किया, मैंने और भी हैवी यूज़ किया, तो साढ़े छः घंटे का इसने मुझे स्क्रीन ऑन टाइम दिया। आई थिंक हैवी यूज़ के हिसाब से ठीक है। लाइट यूज़ में, नॉर्मल यूज़ में इसने आठ साढ़े आठ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम दिया। आई थिंक बैटरी बैकअप इसका ठीक है। और मैंने ऑटो रिफ्रेश रेट के ऊपर रख के यूज़ किया। अगर आप कंटिन्यूसली वन ट्वेंटी हर्ट्ज के ऊपर रख के यूज़ करोगे तो फिर बैटरी टाइम थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है। और उसके अलावा जो बैटरी चार्जिंग है वो भी काफ़ी बेटर है। तैंतीस वाट की चार्जिंग है, रियलमी की अपनी डार्ट चार्जिंग है। अच्छी बात है डब्बे में चार्जर दिया हुआ है, क्योंकि जो रियलमी का फिफ्टी ए प्राइम है उसके डब्बे में से चार्जर भी निकाल दिया, उसके फीचर भी रेलू कट्टा है इसके मुकाबले में। तो चार्जर वगैरह मिल जाता है। जो चार्जिंग टाइम है एक घंटे दस मिनट में ये डिवाइस फुल चार्ज हो जाती है ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट। तो यस, बैटरी बैकअप अच्छा लगा मुझे। कैमरा परफॉर्मेंस इस फोन की आपको बताता हूँ। बैक पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप नजर आ रहा है, बट इसमें से एक ही सेंसर काम का है, फिफ्टी मेगापिक्सल। बाकी दो दो मेगापिक्सल के दो हैं, एक में फ्लैश लगी हुई है। बट कैमरा मॉड्यूल का जो डिज़ाइन है ना वो मतलब अच्छा लगता है। डे टाइम में इसका कैमरा अच्छी फोटोज़ कैप्चर कर लेता है, लाइक सैम्पल्स आप देख रहे हो, फोटोज़ में डिटेल्स भी अच्छी हैं, डायनामिक रेंज वगैरह भी अच्छी कैप्चर करता है। जो इसका एच डी आर है ना, मतलब पोस्ट प्रोसेसिंग से चीज़ों को काफ़ी बेटर हैंडल कर लेता है। थोड़ा ग्रीन पे थोड़ा रेड पे आके ज़्यादा सेचुरेट कर जाता है, मतलब फूलों पे, ग्रास पे, बट ओवरऑल पर प्रॉब्लम वाली बात नहीं है।
दूसरा स्किन टोन्स काइंड ऑफ ठीक ही लगी है मुझे इसकी, और ब्लर भी ठीक रखता है फोटोज़ के अंदर। और दूसरा आपको पोर्ट्रेट मोड जो है ना बैक साइड से, वहाँ पे डिफरेंट फिल्टर्स मिल जाते हैं, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। इंडोर लो लाइट में भी मैंने फोटोज़ को ट्राई किया, काफ़ी रिस्पेक्टेबल अमाउंट ऑफ डिटेल्स आपको इंडोर में भी ये लो लाइट में प्रोवाइड कर देता है। नाइट मोड जो इसका है वो सरप्राइजिंगली थोड़ा बेटर काम करता भी नजर आया। नॉर्मल मोड से फोटोज़ लोगे तो because night है, नाइट सीन है, तो काफ़ी हॉरिबल टाइप की फोटोज़ हैं, लेकिन जैसे ही आप नाइट मोड यूज़ करते हो ना तो फोटोज़ में डिटेल्स को जो मक्खी मच्छर आ रहे होते हैं उन सबको रिमूव कर देता, मतलब एक अच्छी फोटोज़ निकाल देता है ये। नाइट फोटोग्राफी भी इसकी काफ़ी बेटर लगी है मुझे। जहाँ तक इसके फ्रंट कैमरा की बात है, 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है और ये जस्ट नंबर नहीं है, रियलमी का फ़ोन है तो 16 मेगापिक्सल भी यूजेबल सेंसर लगा है मुझे। डे टाइम के ऊपर मैंने फोटोज़ वगैरह क्लिक की थी, फोटोज़ में डिटेल्स भी ठीक हैं, स्किन टोन्स भी सही रहती हैं, और जो पोर्ट्रेट है फ्रंट साइड से वो भी सही है, एजेस को भी हिट एंड मिस नहीं करता, मतलब अच्छी पोर्ट्रेट्स भी निकाल देता है फ्रंट साइड के ऊपर। और मैंने इंडोर लो लाइट में भी अगेन इसकी जो सेल्फी है उसको यूज़ करके देखा, काफ़ी अच्छी डिटेल्स इसने प्रोड्यूस करके मुझे सरप्राइज़ किया लो लाइट में, इंडोर में। फोटोज़ के बाद जहाँ पे वीडियोग्राफी आती है, बैक और फ्रंट दोनों साइड से ये फ़ोन मैक्सिमम 1080p 30 FPS को सपोर्ट करता है, 60 FPS भी नहीं है और कोई भी 4K वगैरह इसको तो भूल ही जाओ। तो ये वीडियो के सैंपल आप देख रहे हो, इसमें ई I S का सपोर्ट है, डेडिकेटेड एक स्टेबल मोड है ई I S based के ऊपर, वो थोड़ा सा ना क्रॉप सेंसर यूज़ करता है, थोड़ी डिटेल को सॉफ्ट कर देता है, लाइक झटके वटके पड़ते हैं वीडियो के अंदर ना, मतलब वीडियोग्राफी बिल्कुल मैं काइंड ऑफ इसकी एवरेज ही रेट करूंगा। हाँ, फोटोग्राफी की जो एक्सपीरियंस है वो काइंड ऑफ डिसेंट रहा है मेरा। सॉफ्टवेयर इस फोन में आउट ऑफ द बॉक्स मिलता है Android 11 based on Realme UI 2.0। अब यूआई में कोई भी एक्स्ट्रा ब्लॉटवेयर इस तरह की चीज़ें तो नहीं है, वो एक्सपीरियंस तो ठीक है, बट हैवी यूज़ पे जो मैंने चीज़ें आपको हाईलाइट की हैं पीछे परफॉर्मेंस में कि थोड़ा यूआई में लैग बढ़ जाता है, तो ये चीज़ें रियलमी को फिक्स करने की ज़रूरत है और इसको अपडेट देने की ज़रूरत है। भाई चीज़ें कहाँ पे चल रही हैं और एंड्रॉयड 11 दिखा रहे हो, मतलब डब्बे में से चीज़ निकलती है एंड्रॉयड 11 को देख के ना सारा लेवल नीचे चला जाता है। तो कुछ यूज़र मुझे बता भी रहे थे कि एंड्रॉयड 12 की अपडेट आ गई है, बट उनको कुछ बग्स उनके नोटिस हो रहे हैं, कोई माइक का इशू कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, बट मेरे फ़ोन में तो अभी नहीं आई, कोई अपडेट आएगी फिर ही आपको बता पाऊंगा। बाकी जो realme Narzo 50 के यूज़र हैं जो अपडेट कर चुके हैं एंड्रॉयड 12 के ऊपर, उनका जो एक्सपीरियंस है आप वीडियो के कमेंट्स में शेयर कर सकते हो। ड्यूल सिम का सपोर्ट है, जो नेटवर्क रिसेप्शन है इस फोन का काफ़ी बेटर लगा मुझे। ए, जो कॉल क्वालिटी है वो भी अच्छी आ रही थी, ऑल्दो सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक ऊपर नहीं दिया हुआ, लेकिन ओवरऑल जो एक्सपीरियंस था कॉल क्वालिटी का वो काफ़ी बेटर है। हाँ, गूगल डायलर है, कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है, मैनुअली आपको क्लिक करना पड़ेगा और जैसे ही क्लिक करोगे गूगल वाली आंटी अगले बंदे को बता देगी। तो ये चीज़ें हैं। वाईफाई का रिसेप्शन भी ठीक है, फोर जी प्लस का सपोर्ट इस फोन के अंदर मुझे नज़र नहीं आया, बट फोर जी एल टी के ऊपर जो स्पीड्स हैं वो काइंड ऑफ डिसेंट रन कर जाती हैं। और उसके अलावा वॉइस ओवर एल टी का ऑप्शन है इस फ़ोन के अंदर, बट सपोर्ट नज़र नहीं आया। मेरे प्राइमरी सिम कार्ड के ऊपर ये वोल्टी नहीं चला रहा था, I don't know क्यों, ऑप्शन है बट जो चीज़ थी आपको बता रहा हूँ। और जो ज़रूरी सेंसर्स हैं वो सारे आपको इस फ़ोन के अंदर मिल जाते हैं। अब मेरा जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है ना उसके हिसाब से जो प्रोज एंड कॉन्स है वो मैंने आपके सामने मेंशन कर दी हैं, ये आप देख सकते हो।
अगर कौन वाली साइड पे जो पॉइंट मेंशन है इनसे आपको फ़र्क नहीं पड़ता या इन पे आप कंप्रोमाइज़ कर सकते हो तो फिर डेफिनेटली ये जो डिवाइस है 40,000 की रेंज में एक ऐसी डिवाइस है जिसको अभी कोई कम्पीट नहीं कर सकता। मार्केट सिचुएशन आल तो बड़ी वर्स्ट चल रही है, इंपोर्ट ओपन हो चुकी है बट डॉलर की शॉर्टेज है, हालात अभी स्टेबल होते हुए ना टाइम लगेगा थोड़ा सा। तो हाँ कुछ कंप्रोमाइज़ हैं बट ये डिवाइस आप बिल्कुल ले सकते हो, एक अच्छा एक्सपीरियंस आपको ओवरऑल दे जाएगी। और अगर आप इस डिवाइस को मार्केट लेने जाओ तो जो ब्लैक मार्केट वाली चीज़ें हैं ये भी बड़ी गलत हो रही हैं। अब इनमें दुकानदारों को भी कसूरवार नहीं ठहराया जा सकता इतना, क्योंकि कंपनी स्टॉक देगी दुकानदारों को तो फिर वो नॉर्मल प्राइस पे बेचेंगे, कंपनी भी स्टॉक नहीं दे रही, इसमें गवर्नमेंट भी आ जाती है भाई, मतलब इंपोर्ट नहीं करने दिया जा रहा होगा स्टॉक उनको। तो मतलब अजीब सी ना खिचड़ी पकी हुई है। अगर आप ये फ़ोन लेने जाओ 40 में मिल जाए तो बड़ी अच्छी बात है। अगर इसकी जगह पे दुकानदार आपको narzo 50 प्राइम चिपकाने की कोशिश करे वो तो बिल्कुल अच्छा फ़ोन नहीं है, वो ना लेना। सी थर्टी थ्री रियलमी का जो सी थर्टी फाइव है ये सारा जेल का माल है मेरी, मतलब जेल में जाने वाला है। ये फ़ोन आप ले सकते हो कंप्रोमाइज़ पे, अगर आप मतलब जा सकते थोड़ा बहुत कर कॉन्स के ऊपर अगर थोड़ा बहुत आप कंप्रोमाइज़ कर सकते हो। तो I hope कि चीज़ें आपको क्लियर होगी होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन दबा लेना, फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। ये वीडियो यहीं तक थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।